हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल सरकारी जॉब ज्ञान पे। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं RRC group D exam 2019 के बारे में क्या लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिए ताकि जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए यहाँ पे लेके आए वो आपको पूरी मिल सके। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको RRC group D exam के साथ साथ अन्य गवर्नमेंट एग्जाम की latest update मिल सके। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं RRC group D exam के बारे में क्या अपडेट है। जैसे कि दोस्तों आप सब लोग पता है ईसीए की जो हमारी मीटिंग हो चुकी है उसमें जो वेंडर है वो डिसाइड किया जाएगा कि रेलवे ग्रुप डी और एनटीपीसी का एग्जाम कौन सा हमारा वेंडर लेगा। तो रेलवे ग्रुप डी का जो हमारा लिंक एक्टिवेट हुआ था उसमें लाखों छात्रों के जो फॉर्म रिजेक्ट हो गए थे, किसी का फोटो कारण, किसी का सिग्नेचर कारण या किसी का और किसी कारणवश जो यहाँ पे form रिजेक्ट हो गए थे डुप्लीकेट इसी की वजह से। तो उन छात्रों का अभी तक यहाँ पे कोई भी मॉडिफिकेशन लिंक नहीं आया है, जिस वजह से काफ़ी लाखों छात्र यहाँ पे परेशान है। तो उसी बारे में पूरी अपडेट आपको इस वीडियो में मिलने वाली। वीडियो को अंत तक देखिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए दोस्तों इस वीडियो को, ताकि उन्हें भी पता लग सके RRC group D के बारे में अब क्या हो रहा है और क्या latest update है आप सब लोगों के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों रेलवे ग्रुप डी के लाखों अभ्यर्थियों का प्रदर्शन सोमवार को जंतर मंतर जंतर मंतर पर प्रदर्शन करते रेलवे ग्रुप डी के अभ्यर्थी। जंतर मंतर पर युवा हल्ला बोल के बैनर तले अभ्यर्थियों ने भरी हुंकार। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों युवा हल्ला बोल का नेतृत्व कर रहे पहुंचकर छात्रों की मांगों का समर्थन किया और हक दिलवाने के लिए हर संभव प्रयास का भरोसा दिया। 2018 की ग्रुप डी भर्ती जब इस तरह शिकायत आई थी तो युवा हल्ला बोल की मुहिम और रेलवे पीयूष मंत्री गोयल के पत्र लिखने के पश्चात छात्रों को आवेदन पत्रों में सुधार के लिए मॉडिफिकेशन लिंक दिया गया। यानी कि दोस्तों पिछली बार भी आपका ऐसे ही हुआ था और हमने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि आपको दोबारा से मॉडिफिकेशन लिंक का मौका मिलेगा और इस बार भी आपको यहाँ पे मौका मिलना चाहिए। लेकिन अभी ईसीए की मीटिंग हुई है यहाँ पे, इसी कारणवश थोड़ा विलंब हो रहा है यहाँ पे। और आपको यहाँ पे देख सकते हो कितने फॉर्म आवेदन हुए यहाँ पे और जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है वो काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पे। और अब जल्दी आपका यहाँ पे मॉडिफिकेशन लिंक जारी होने की पूरी पूरी उम्मीद है। जो छात्र हैं आप पूरा समर्थन दे रहे हैं यहाँ पे। और दोस्तों आप सब लोगों ने अपनी जो हेल्प डेस्क था उस पर मैसेज किया होगा कि हमारा फॉर्म किस वजह से रिजेक्ट हुआ है, तो आप सबको दोबारा मॉडिफिकेशन लिंक अपना फॉर्म मॉडिफाई करने का मौका ज़रूर मिलना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों हम आपके साथ हैं, हर संभव प्रयास हम आपके लिए यहाँ से भी करेंगे। और फिलहाल यही कुछ latest update है आप सब लोगों के लिए दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे हमारे चैनल लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.